बात बेबात में बस अपनी ही बात कहता है, मेरे अंदर मेरा एक छोटा सा शहर रहता है। नमस्कार, आप देख रहे हैं thelankadahannews.com और मैं हूं आपके साथ Akash Singh. इस समय भारत में बहुत सी समस्याएं हैं और इन तमाम समस्याओं में बेरोज़गारी एक प्रमुख समस्या है। आज मैं इस समय भदोही के बीरापुर गांव में मौजूद हूं और मेरे साथ मौजूद हैं मेरे दोस्त सोनू। सोनू वेल्डिंग वर्कशॉप चलाते हैं, आत्मनिर्भर हैं, अपना व्यापार कर रहे हैं। तो हम सोनू से जानना चाहेंगे, सोनू जैसा कि लॉकडाउन लगा था और लॉकडाउन में आपका व्यापार कैसा था और किस तरीके से आपने इस व्यापार को शुरू किया, थोड़ा शुरुआत के बारे में बताइए और आत्मनिर्भर आत्मनिर्भर भारत के बारे में आप क्या सोचते हैं, इसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
जब हम लोगों ने काम शुरू किया था, फर्स्टली मैं कहना चाहूँगा कि मेरे पापा का एक छोटा सा कालीन का व्यापार था।
जी। जी जी जी।
एंड शायद दो साल पहले वो धीरे धीरे एकदम से बंद हो गया।
जी जी।
एंड घर में जो पैसे थे वो भी धीरे धीरे ख़त्म हो गए।
जी।
तो पापा ने कुछ नया काम शुरू करने का चाहा।
जी जी।
तो हम लोगों के पास पैसे एकदम से नहीं थे, समझ लीजिए कि खाने के लिए भी पैसे नहीं थे।
जी।
तो पापा ने चालीस हज़ार रुपये लगभग बैंक से लोन लिया और उससे हम लोगों ने ये व्यापार चालू किया।
जी।
पर चालीस हज़ार रुपये एनफ
तो मतलब जो कालीन का जो बिजनेस था आपका वो चला नहीं ठीक से?
वो चल रहा था, सदियों से चल रहा था सर, बट कुछ समय पहले मतलब एकदम से बंद हो गया अचानक। शायद वो मतलब साझे की ज़मीन थी, उसमें बना था वर्कशॉप, तो एकदम से बंद हो गया। तो पापा ने उसमें इंटरेस्ट नहीं रखा और जो पैसे थे हम लोगों ने कुछ साल बैठ के तो खाए, फिर धीरे धीरे वो पैसे सब खत्म हो गए। तो चालीस हज़ार रुपये जो बैंक से लिए थे सोनाटा फाइनेंस से, वो इनफ नहीं था इस वर्कशॉप के लिए।
जी जी।
तो हमने वर्कशॉप तो चालू कर लिया, पर अब मुश्किल ये थी कि हम लोग काम जानते नहीं थे कि काम करना कैसे है।
जी।
तो मैंने ही मतलब चालू किया, उसके बाद मैं पंद्रह दिन किसी और के नहीं मैंने नहीं मैंने कहीं से ट्रेनिंग नहीं लिया है।
आपने सीखा है कहीं से वेल्डिंग करना, कहीं से ट्रेनिंग ली है आपने?
मैं सिर्फ पंद्रह दिनों के लिए गया था दूसरे के वर्कशॉप पे।
जी जी।
एंड उसके बाद मैं अपने आप खुद करना शुरू किया और धीरे धीरे कुछ मतलब बहुत से लोग गांव के कहते थे कि इन्हें कुछ आता नहीं, इन्हें काम क्यों दें। बहुत सी परेशानियाँ थी। हम लोग दिन दिन भर यूँ ही बैठे रहते थे, कोई नहीं आता था। बस एक आशा थी कि हाँ कभी न कभी तो काम चलेगा।
जी जी जी।
तो मैं कुछ यूट्यूब के ज़रिए कामों को देखता था और मैंने वेल्डिंग वेल्डिंग से आईटीआई भी ज्वाइन कर ली।
जी जी।
तो धीरे धीरे मुझे काम की काफ़ी जानकारी हो गई है और मैं अब उम्मीद है कि मैं लोगों से अच्छा भी काम करता हूँ।
जी। सोनू, आपने पढ़ाई नहीं की, क्या पढ़ाई करते हैं?
मैंने दसवीं के बाद पढ़ाई छोड़ दी थी, एक बार एक साल लगातार छोड़ा, उसके बाद मैंने फिर आईआईटी ज्वाइन कर ली है। आईआईटी में मैंने वेल्डिंग से आईआईटी की है।
आईटीआई या IIT?
No sir, ITI.
ITI join कर लिया, ठीक है, कोई बात नहीं।
या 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 आईटीआई ज्वाइन की है एंड वेल्डिंग से आईटीआई की है एंड मुझे मेरे पास समझ लीजिए कुछ तो जानकारी है वेल्डिंग।
आपने आईटीआई ज्वाइन कर लिया था। जी। तो कभी ख्याल नहीं आया कि पढ़ाई करते हैं, पढ़ाई कंटिन्यू करते हैं, वेल्डिंग वर्कशॉप कैसा है इसका फ्यूचर आपके अकॉर्डिंग?
पढ़ाई के बारे में ख्याल तो आता है। मैंने दस तक पढ़ाई की थी।
जी। जी।
मैथ मेरा फेवरेट सब्जेक्ट था एंड पढ़ाई का पढ़ाई में मन भी लगता है।
जी।
लेकिन समस्या ये है कि अगर अभी हम मैं हम लोग पढ़ना स्टार्ट कर दें तो पता नहीं क्यों काम में मन नहीं लगता।
जी। जी।
ये काम जो है पूरा वो पूरा कंसंट्रेट अपने ऊपर चाहता है।
जी।
एंड अगर हम इस पर ध्यान न दें, पढ़ाई के ऊपर ध्यान दें तो इसमें मन ही नहीं लगता। कभी कभी
तो कैसा कैसा चल रहा है आपका ये काम धाम? कितने लोग आपके यहाँ काम करते हैं और आप नौकरी के बारे में क्या सोचते हैं?
इसमें अपना काम तो अच्छा चल रहा है, लगभग तीन से चार लोग हम लोग साथ में काम करते हैं।
जी।
एंड नौकरी मुझे लगता है कि लोगों को नौकरी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि गवर्नमेंट, कोई भी गवर्नमेंट हो, कितनी भी अच्छी गवर्नमेंट हो, सभी लोगों को नौकरी नहीं दे सकती। और गवर्नमेंट नौकरी देने के लिए बनी भी नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल। जी।
गवर्नमेंट का काम है सिस्टम को सही ढंग से लागू करना एंड देश को सही से चला चलाना एंड देश कैसे ग्रो करेगा इसके बारे में सोचना। गवर्नमेंट है many works and I am starting in English.
ji. No problem, you can you can continue, we have no issue.
Okay, government has many work. Government can think about that and uh, government don't uh, go, why government should think about yourself and government are thinking about yourself, but uh, we should uh, depend uh, we should uh, make ourselves self depend. And
आप अंग्रेजी अच्छी बोल रहे थे, कहीं जॉब के लिए नहीं ट्राई किया? आप खुश हैं अपने इस वेल्डिंग वर्कशॉप से?
हाँ, मैं वेल्डिंग वर्कशॉप से खुश हूँ क्योंकि मैं जो भी हूँ सो हूँ। मैं अपने साथ तीन चार लोगों को और ज्वाइन कर चुका हूँ।
जी जी।
एंड आगे लगता है कि मुझे मैं इस अपने वर्कशॉप को और ऊँचे पे ऊंचाई लेवल पे ऊँचे मतलब और इंडस्ट्री लेवल पर ले जा सकता हूँ।
जी।
और कई लोगों को, यहाँ तक कि मैं हज़ारों लोगों को नौकरी दे सकता हूँ। मेरे पास आगे के कई कई प्लान प्लान्स हैं, मैं सोच भी रहा हूँ कि करूँगा। एंड अब आगे देखना है क्या होता है, बस करना है।
जी। सरकार से आप क्या उम्मीद लगा के रखते हैं? सरकार के काम से आप कितना खुश हैं? मोदी सरकार के और मोदी सरकार के काम से और ओवरऑल योगी सरकार के काम से?
मैं अपनी गवर्नमेंट के काम से काफ़ी खुश हूँ क्योंकि मैं जो भी करता हूँ गवर्नमेंट ने मुझे डिस्टर्ब तो नहीं किया अभी तक।
जी। जी।
एंड गवर्नमेंट अपना काम करती है, मैं अपना काम कर रहा हूँ। एंड मेरा काम भी अच्छा चल रहा है और हम लोग गवर्नमेंट गवर्नमेंट पे डिपेंड नहीं हैं, बल्कि जो लोग गवर्नमेंट पे डिपेंड हैं उनका थोड़ा प्रेशर कम कर रहे हैं और हमारे पास हम तो नौकरी दे सकते हैं।
जी।
लेकिन काफ़ी लोगों का ये सवाल रहता है कि हम पढ़े लिखे हैं, शायद हमें काम नहीं करना चाहिए। ये मुझे लगता है थोड़ी घटिया सोच है।
आपकी उम्र कितनी होगी सोनू?
मेरी उम्र इसमें उन्नीस साल है।
कब कब से आपने ये काम स्टार्ट किया? कितने साल से आप ये काम कर रहे हैं?
मैं ये काम साढ़े सोलह साल, दसवीं पास।
आप व्यापार और जॉब को कैसे देखते हैं? बिजनेस और जॉब को आप कैसे देखते हैं? दोनों में क्या डिफरेंस आपको लगता है?
जॉब एक ऐसी चीज़ है जिसमें हम खुद अपने आप खुद मालिक होते हैं, कभी भी लीव ले सकते हैं।
जी।
लेकिन जॉब एंड व्यापार में काफ़ी डिफरेंस ही है। जॉब वो कहलाता है जिसके लिए हम रात दिन रात एक मेहनत करके मेहनत करते हैं। व्यापार में सपोज़ इस अगर हम सिंपल शब्दों में कहें तो व्यापार नौकर जिस काम को देखकर जॉब करने वाले के एम्प्लॉयज़ को बुखार आ जाता है, व्यापारी उसी काम को अच्छे ढंग से अंजाम देते हैं। अगर आप में ज़्यादा से ज़्यादा काम करने की क्रेज़ है, आप कुछ नया कर सकते हैं, लोगों को अच्छी सर्विस दे सकते हैं, तो आप अपना काम शुरू कर सकते हैं।
जी जी। बेरोज़गारी के बारे में आप क्या कहेंगे? बहुत सारे युवा हैं, पढ़े लिखे युवा हैं, जिनके पास नौकरी नहीं है, जिनके पास संसाधन नहीं है और उन्हें समझ में नहीं आता कि आगे क्या करें, कैसे स्टार्ट करें। अगर वो बिज़नेस भी स्टार्ट करते हैं उसके लिए पैसा चाहिए होता है। स्टार्ट करने के बाद भी गारंटी नहीं होती कि बिज़नेस चल ही जाएगा। तो ऐसे युवाओं को आप क्या कहना चाहेंगे? खासकर आपका वेल्डिंग वर्कशॉप है, आप अच्छी अंग्रेजी बोल लेते हैं, आपका काम ठीक ठाक चल रहा है, तो युवाओं को आप कौन सा संदेश देना चाहते हैं हमारे माध्यम से?
यहाँ अपने यहाँ मान लीजिए काफ़ी युवा, यहाँ तक कि मुझे लगता है लाखों युवा गवर्नमेंट सिर्फ गवर्नमेंट के भरोसे बैठे हैं।
जी।
उन्हें लगता है कि हम गवर्नमेंट जॉब अगर पा जाते हैं तो शायद फ्री में पगार मिलेगी। यहाँ काफ़ी लोग उसका फ़ायदा भी उठाते हैं, एडवांटेज भी उठाते हैं। वो लोग आराम से बैठ के पैसा कमा रहे हैं, पैसा ले रहे हैं। वो तो गवर्नमेंट समझ लीजिए एक तरीके से कुछ काम करते ही नहीं।
जी।
एंड यही उनकी घटिया मेंटेलिटी है। एंड हमारे यहाँ की युवा अगर चाहे अपना, जो कि अपना देश है, युवाओं का देश कहलाता है, अगर अपने युवा चाहें तो खुद जॉब क्रिएट करके बेरोज़गारी की समस्या को दूर कर सकते हैं। एंड गवर्नमेंट कभी नहीं दूर कर सकती है बेरोज़गारी की समस्या को, ओनली सिर्फ युवा ही दूर कर सकते हैं। एंड
शिक्षा के बारे में आपका क्या राय है? अगर कोई शिक्षित आदमी है तो आप आप अगर कोई शिक्षित आदमी है तो डेफिनेटली उसे नौकरी चाहिए, कोई एजुकेटेड इंसान है वो नौकरी चाहता है, तो हर कोई मतलब बिजनेस नहीं कर सकता है ओवरऑल। और कोई वेल्डिंग वर्कशॉप तो खोल के नहीं बैठेगा, कोई बीटेक करके एमबीए करके वेल्डिंग वर्कशॉप तो नहीं खोल सकता है। तो ऐसे लोगों के बारे में क्या कहना चाहेंगे, किस टाइप का बिजनेस इंसान को स्टार्ट करना चाहिए?
नहीं नहीं,
इतना आसान भी नहीं कोई बिजनेस स्टार्ट करना आज के टाइम पे।
वेल्डिंग है जो है ये काम इतना छोटा भी नहीं है।
जी।
एंड कोई मान लीजिए बीटेक किया है मैकेनिक लेवल से, वो अच्छा खासा ग्राफिक्स वगैरह जानता है, तो वो चाहे जैसे अब हमारे यहाँ एग्रीकल्चर में थ्रेसर वगैरह नए नए बनते हैं, वो डिज़ाइन करके अपनी खुद की एक बड़ी वर्कशॉप डाल सकता है।
जी। जी। जी।
चूँकि उसने बीटेक किया है तो गवर्नमेंट से अच्छी खासी लोन ले सकता है, उसके बाद अपना बड़ा सा वर्कशॉप बना के दो चार इंजीनियर्स हायर कर ले, उसके बाद डिज़ाइन कर से नई नई मशीनों को बनाए। एंड ऐसा नहीं है कि आपने बीटेक किया है, आईआईटी किया है तो आप बिजनेस वेल्डिंग का नहीं शुरू कर सकते, आप शुरू कर सकते हैं, पर आपको खुद वेल्डिंग उसके साथ काम करना होगा।
जी जी।
एंड आप जितना काम करेंगे आपका वर्कशॉप उतना ही तेज़ चलेगा।
लॉकडाउन में तो सारा काम धंधा बंद था, कैसे चल रहा था, कैसे मैनेज किया आपने?
शुरुआती लॉकडाउन में हमारे पास कुछ तो काम था, हम लोग कर रहे थे।
जी। जी।
एंड जैसे जैसे लॉकडाउन बढ़ता गया फिर भी हम लोगों के पास काम था। लोग शहर से गांव चले आए थे काफ़ी लोग, तो उन, उन लोगों को ऐसा नहीं है सब लोग आए थे तो बिना पैसे के आएंगे, उन लोगों के पास पैसा था, उन्होंने काम दिया। जो लोग घर आए थे उन लोगों ने सोचा कि मैं घर आया हूँ तो थोड़ा काम मतलब घर को बनवा लूँ तो।